Welcome to our channel. आइए जानते हैं हिमाचल से जुड़ी हुई कुछ बड़ी खबरों के बारे में। हिमाचल की ब्रेकिंग न्यूज़, रोजगार समाचार, कोरोना मौसम और राजनीति से जुड़ी सभी खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा हिमाचल प्रदेश पुलिस भर्ती की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी की गई है। यहाँ पर पुरुष और महिलाएं दोनों के लिए ही बहुत बढ़िया ये जॉब अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो इस वीडियो में हम लोग ए टू जेड बातें डिस्कस करेंगे। पुलिस भर्ती के लिए क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, physical स्टैंडर्ड क्या रहेगा, एंट्रेंस एग्जाम कितने मार्क्स का होगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। हिमाचल प्रदेश पुलिस sub inspector की वैकेंसीज निकाली गई हैं। इनिशियल salary आपको दस हज़ार तीन सौ दी जाएगी, बाद में आप लोगों की salary जो है वो छियालीस हज़ार तक जाएगी। आवेदन करने के लिए आयु इक्कीस से लेकर छब्बीस वर्ष के बीच में रखी गई है। मेल के लिए एटीन वैकेंसी रखी गई है और वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए दस वैकेंसी रखी गई हैं। टोटल ट्वेंटी एट वैकेंसीज जो है वो चयन आयोग के माध्यम से भरी जाएंगी। बाकी आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी का ब्रेकअप भी चेक कर सकते हैं। कर्मचारी चयन आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर जाकर आपको आवेदन करना है। Sub Inspector की वैकेंसी के लिए पोस्ट कोड रहेगा एक हज़ार सतासी। अगर आप ग्रेजुएट हैं साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स में तो आप इन वैकेंसी के लिए आवेदन कर पाएंगे। physical स्टैंडर्ड की बात करें तो यहाँ पर जनरल और ओबीसी के लिए हाइट पाँच फुट छः इंच फॉर मेल रखी गई है और पाँच फुट दो इंच हाइट फीमेल के लिए रखी गई है। शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए हाइट पाँच फुट चार इंच मेल के लिए रखी गई है और पाँच फुट फीमेल के लिए रखी गई है। मेल कैंडिडेट्स के लिए चेस्ट की बात करें तो जनरल और ओबीसी के लिए इकतीस इंच और बत्तीस इंच रखी गई है। वहीं शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए चेस्ट उनतीस इंच और तीस इंच रखी गई है। अगर हम लोग दौड़ की बात करें तो पंद्रह सौ मीटर की रेस मेल कैंडिडेट्स के लिए रखी गई है और आठ सौ मीटर की रेस फीमेल कैंडिडेट के लिए रखी गई है। मेल कैंडिडेट को पंद्रह सौ मीटर की रेस जो है वो छः मिनट तीस सेकंड में पार करनी है। वहीं फीमेल कैंडिडेट्स को आठ सौ मीटर की जो रेस है ये चार मिनट पंद्रह सेकंड में पार करनी है। अगर हाई जंप की बात करें तो मेल कैंडिडेट को जो है वन पॉइंट टू फाइव मीटर का मिनिमम हाई जंप मारना है, वहीं फीमेल कैंडिडेट को वन मीटर का हाई जंप जो है वो लगाना है। अगर हम लोग जो है ब्रॉड जंप की बात करें तो यहाँ पर मिनिमम चार मीटर मेल के लिए रखा गया है और मिनिमम तीन मीटर फीमेल कैंडिडेट्स को ब्रॉड जंप लगाना पड़ेगा। फीस की बात करें तो general category E W X ex serviceman of H P तीन सौ साठ रुपये फीस। वहीं general I R D P physically handicapped ward of freedom fighter ward of ex serviceman एक सौ बीस रुपये फीस। फीमेल कैंडिडेट्स और ex serviceman of H P के लिए किसी तरह की कोई फीस नहीं रखी गई है। अगर मैं आपको रिटन टेस्ट की बात करूँ तो दो सौ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप लोगों को अटेम्प्ट करने हैं पेपर में। यहाँ पर आपको प्लस टू स्टैंडर्ड से मटेरियल आएगा। इसमें आपको GK, English grammar, Hindi grammar आप लोगों को पढ़ना है। साथ में आप लोगों को H P G K everyday science पढ़ना है, सोशल साइंस पढ़ना है, करंट अफेयर पढ़ना है, मैथ की लॉजिकल एंड रीजनिंग पढ़नी है और ये सारे ही आपको जो कंटेंट है उसको स्टडी करना है। यही आपका सारा कंटेंट रिटन एग्जामिनेशन में आएगा।
जो इस रिटन को क्वालिफाई करेंगे उन लोगों का physical एफिशिएंसी टेस्ट होगा। जो physical एफिशिएंसी टेस्ट को क्वालिफाई करेंगे उनका सौ नंबर का एक सब्जेक्टिव टेस्ट भी होगा, जिसमें जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी के आप लोगों को जो है वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन लिखेंगे, जैसे आप लोग एसे राइटिंग। ऑनलाइन आवेदन करना है सबॉर्डिनेट सिलेक्शन बोर्ड हमीरपुर की ऑफिशियल साइट के ऊपर जाकर तीस सितंबर से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे और उनतीस अक्टूबर तक आप इन वैकेंसी के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। Show support, like, share, subscribe to our channel for more videos. Thanks for watching.